हेलो दोस्तों, एक बार देख लेते हैं कि हैवेल्स इंडिया के कैसे रिजल्ट आते हुए दिख रहे हैं। क्वार्टर अच्छा गया है ये वाला, देखा जाए तो लास्ट क्वार्टर है, लेकिन ये कि चलो एंडिंग अच्छी होती हुई दिखी है। तो चौवालीस सौ सत्तर करोड़ की तो जो है इनकम होती हुई दिखी है, जो कि प्रीवियस क्वार्टर प्रीवियस ईयर वाले क्वार्टर दोनों से कहीं ना कहीं जंप है। और यहाँ पे प्रॉफिट में भी देख सकते हैं आप जंप है, तीन सौ बावन करोड़ का जो है प्रॉफिट आता हुआ दिख रहा है। प्रीवियस क्वार्टर में तीन सौ पाँच करोड़ था, वहाँ से भी लगभग लगभग ठीक ठाक जंप है दस पंद्रह परसेंट का। और अगर बात करें कि प्रीवियस ईयर में इस क्वार्टर के अंदर तीन सौ तीन के आसपास, तीन सौ तीन करोड़ के आसपास का था, मतलब सेम सही था। तो वहाँ से मतलब देखेंगे तो ईयर ऑन ईयर या क्वार्टर ऑन क्वार्टर पंद्रह परसेंट के आसपास का जो है ग्रोथ है प्रॉफिट के अंदर, और इनकम के अंदर भी ग्रोथ है। अब यहाँ पे अगर F Y twenty one to F Y twenty two की अगर बात करें तो इनकम के अंदर ग्रोथ है करीब करीब तीस से पैंतीस परसेंट की। दस हज़ार छः सौ चौवालीस करोड़ से इनकम होती हुई देखिए चौदह हज़ार अट्ठानवे। और अब यहाँ पे अगर बात करें कि प्रॉफिट कैसा है तो प्रॉफिट में भी देखेंगे तो कहीं ना कहीं एक पंद्रह परसेंट के लगभग लगभग की जो है ग्रोथ है। एक हज़ार चौवालीस करोड़ से ग्यारह सौ छियानवे करोड़ का जो है एक इनका प्रॉफिट भी बढ़ता हुआ दिखा है। तो देखेंगे तो एक इनलाइन रिजल्ट है। अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं जैसे इन्फ्लेशन जो डॉलर रही है, रॉ मटेरियल के जो प्राइसेस जो बढ़ रहे हैं, उन सब चीज़ों को देखा जाए तो एक इनलाइन रिजल्ट आते हुए देखें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और जिस तरीके से ये कंपनी है और जिस तरीके से जो है इनका बिजनेस है उसको अगर देखा जाए तो F M E G product जो है कंपनी बनाती है, तो मेरे हिसाब से जो है कि उम्मीद के मुताबिक रिजल्ट है और उम्मीद से बेहतर ही कहने की कोशिश करेंगे, क्योंकि आप देखें ये वाला जो लास्ट वाला जो क्वार्टर है उसको कितने अच्छे से जो है इन्होंने संभाला है। बेसिकली अपने इनकम को, अपनी अर्निंग्स को, प्रॉफिट को तो संभाल के जो है कंपनी लेके आई है। तो वो चीज़ें कहीं ना कहीं देखी जाए तो बेटर देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे अगर बात करें तो इनके सेगमेंट वाइज एक बार देख लेते हैं। ये आप जो लॉयड वाला जो देख रहे हो ना, ये तो इनके लिए जो मुसीबत बन गया ये सेगमेंट। लॉयड कंज्यूमर वाला जो सेगमेंट है आप देखेंगे इस वाले क्वार्टर में भी, प्रीवियस वाले क्वार्टर में भी लॉस में ही रहा है। ये होल ईयर जो है लॉस में रहा है। आप देख सकते हैं करीब करीब सेवेंटी थ्री करोड़ का इसी ने जो है लॉस दिया है। और सारे जो बिजनेस हैं इनके वो डेवलप होते हुए दिखे हैं, वो उनमें के अंदर जो है ग्रोथ आती हुई दिखी है। लेकिन जो लॉयड जो है कहीं ना कहीं इनके लिए जो है सरदर्दी बन गया। अच्छा, इस बार साढ़े चार रुपये का इन्होंने जो है डिविडेंड भी दिया है, तो वो भी खुशी की बात है। रिजल्ट भी ठीक आया और साथ के साथ थोड़ा सा इन्होंने जो है डिविडेंड भी टपका दिया है। तो ये सारी चीज़ें अगर देखा जाए तो हैवेल्स एक ठीक रिजल्ट लेके आई है देखा जाए तो। और अब यहाँ पे एंडिंग हो रही है एफ वाई ट्वेंटी टू की, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं पॉसिबिलिटी है कि नेक्स्ट क्वार्टर बेटर जाने के चांसेस हो सकते हैं। थोड़ा बहुत अगर हल्का भी आए तो तब भी चलेगा, लेकिन मुझे लग रहा है F Y twenty three, F Y twenty four solid होने के चांसेस बन सकते हैं इस कंपनी के, जिस तरीके से इन नाइन रिजल्ट हैं, बढ़िया रिजल्ट हैं कंपनी के। हालांकि स्टॉक अगर आपको नीचे मिले, किसी को ना अगर समझ में आए तो बढ़िया ही है, खरीदना चाहिए बिल्कुल। आप देखें एक साल में अगर इसका रिटर्न देखेंगे ट्वेंटी सेवन परसेंट के आसपास का रिटर्न है इसका।
फाइव ईयर का रिटर्न देखेंगे एक सौ छप्पन परसेंट के आसपास का है। मैक्सिमम रिटर्न तो बहुत ही सॉलिड है इसका। अब यहाँ पे अगर एक साल का रिटर्न आप देखेंगे उसके हिसाब से मैं आपको नीचे अगर स्टॉप लॉस अगर इसमें सजेस्ट करूँ तो नीचे स्टॉप लॉस निकल के आता है करीब करीब ग्यारह सौ पचास रुपये के आसपास का। मतलब एक तो स्टॉप लॉस इसका बिल्कुल इंस्टेंट ही है, वो बारह सौ पचपन जहाँ पे स्टॉक जो है चल रहा है वही है। वहाँ से अगर ये स्टॉक अगर ये ब्रेक होता है तो फिर ग्यारह सौ अस्सी, ग्यारह सौ पचास की रेंज में जो है ये कहीं ना कहीं रुकता हुआ दिखेगा अगर नीचे ये जाता है तो। यहाँ पे रिजल्ट बढ़िया है, लेकिन यहाँ पे क्या है कि आने वाला क्वार्टर जो है उसमें इन्फ्लेशन थोड़ी ज़्यादा देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पे क्या है कि थोड़ा बहुत गुंजाइश है, स्टॉक थोड़ा बहुत यहीं से थोड़ा मतलब या तो यहीं खड़ा रहे या थोड़ी बहुत करेक्शन दिखाए। करेक्शन अगर दिखा रहा है, फ्रेश बाइंग करनी है बिल्कुल करो, और इसमें अगर आपको एवरेज भी करना है तो मेरे दिमाग से तो जो बिल्कुल करा जा सकता है इसमें एवरेज। अपना भी Analysis हालांकि एक बार ज़रूर कर लें, उसके बाद इस स्टॉक को बाई सेल या होल्ड करें तो एक बेहतर रिजल्ट है हैवेल्स के, पॉसिबिलिटी है। इससे रिलेटेड जो कंपनियां हैं, जो स्टॉक जो लिस्टेड हैं इस बिजनेस से रिलेटेड, इसके बिजनेस से रिलेटेड, जैसे पॉलीकैब की अगर बात करें या क्रॉम्पटन ग्रीव्स की अगर बात करें तो ये कहीं ना कहीं इन पे इफेक्ट आएगा। मतलब मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं अब इनके अंदर चाल बनती हुई नज़र आ सकती है, तो उन पे भी ध्यान रखो, उनके भी रिजल्ट पॉसिबिलिटी आप एक बार ठीक ठाक आते हुए देख सकते हैं। ओरिएंट उसका भी ठीक रिजल्ट आता हुआ दिख सकता है। तो अपना भी Analysis हालांकि एक बार ज़रूर कर लें, उसके बाद ही स्टॉक को बाई सेल या होल्ड करें। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।